हिमाचल प्रदेश में मौसम ने करवट बदल ली है। प्रदेश के कई इलाकों में बरसात हुई है, जबकि ऊंचाई वाले इलाकों में हल्का हिमपात दर्ज किया गया है। सीधा असर पड़ा है मौसम पर। कुछ जगहों पर शीतलहर महसूस की जा रही है। शिमला समेत अन्य जिलों में कुछ जगहों पर बादल छाए हुए हैं। मंडी, बिलासपुर, धर्मशाला समेत हमीरपुर में बरसात हुई है। लाहौल स्पीति में मौसम साफ बना हुआ है और ठंड का एहसास अब बहुत ज्यादा लोग कर पा रहे हैं, क्योंकि देखिए जिस तरह से मौसम ने करवट ली है, बहुत ज्यादा इलाकों में बरसात और ऊपरी इलाकों में हिमपात दर्ज किया गया है। तीन तस्वीरें बिलासपुर, हमीरपुर, धर्मशाला कि किस तरह से मौसम ने करवट ली है। और ठंड का देखिए आगमन हुए काफी समय हो गया है, लेकिन अभी कड़ाके की ठंड नहीं पड़ रही थी। अब जिस तरह से मौसम में ये बदलाव आया है, इसके बाद अब पड़ेगी कड़ाके की ठंड। कहा यह जा रहा है कि सही तरीके से अब ठंड का आगमन हुआ है। अब से पहले ठंड थी, लेकिन अब शीतलहर का प्रकोप देखने को मिलेगा। जिस तरह से मौसम ने करवट ली है, पारा अब लगातार लुढ़क रहा है। आने वाले दिनों में ठंड बहुत ज्यादा बढ़ सकती है, पारा और ज्यादा लुढ़क सकता है।
ਤੋਂ ਆਏ ਜੀ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਮਾਤਾ ਦੇ। ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਠੰਡ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਯਾਤਰੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਨੇ।
बारिश तो बहुत बढ़िया है, फसल के लिए बढ़िया है और फसल बारिश होना भी ज़रूरी थी। और जैसे खांसी है, जुकाम है, सूखी खांसी थी, इसे बरसात के जो वर्षा हुई है इससे निजात मिलेगी।
तो मौसम ने करवट ली है और हिमाचल के कुछ इलाकों में ठंड बहुत ज्यादा बढ़ गई है। मौसम के बदलने के बाद अब कैसा लोगों को एहसास हो रहा है, क्योंकि अब देखिए कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है। हमारे ग्राउंड रिपोर्ट से हम आपको दिखाने वाले हैं। ग्राउंड से हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शिमला से शिमला ब्यूरो प्रदीप ठाकुर, तो वहीं धर्मशाला से मनोज धीमान हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। मनोज, किस तरह का मौसम आपके यहाँ पर बना हुआ है?
बिल्कुल आरती, देखिए जिस तरह से मौसम विभाग ने एक अंदेशा लगाया था कि दो दिन तक मौसम खराब रहेगा, लेकिन दो दिन के बाद पिछली देर रात को काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई है और जो पहाड़ी क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्रों में लगातार बर्फबारी का दौर भी जारी है।
जी।
और अगर बारिश की बात की जाए तो बारिश पूरे जिला कांगड़ा में, पूरे हिमाचल प्रदेश में ये जमकर बारिश हो रही है। और इस बारिश से कहीं ना कहीं जो है एक तरफ तो आमजन जो है उनको काफ़ी फायदा होने वाला है, क्योंकि जो खुश्क ठंड पड़ी हुई थी, खुश्क ठंड से कहीं ना कहीं बीमारियां लगातार फैल रही थी, उन बीमारियों से अब निजात मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर किसानों की बात करें तो किसानों के लिए भी ये एक लाभदायक बारिश सिद्ध हुई है, क्योंकि जो गेहूं की फसल है उस फसल की बिजाई के लिए भी जो खेत जमीन है उसमें अच्छी खासी नमी होनी चाहिए। तो बारिश के सहारे ही अब कई सारे किसान जो हैं वो अब निर्भर हो गए हैं बारिश पर ही, क्योंकि कई सिंचाई की व्यवस्थाएं जो ठप पड़ी हैं, जिसके पहले सिंचाई होती थी लेकिन अब सिंचाई नहीं कर पाते हैं, तो बारिश पर ही निर्भर इन किसानों को रहना पड़ रहा है।
जी।
तो कहीं ना कहीं लाभदायक बारिश हो रही है।
जी।
और आरती, अगर बात की जाए पहाड़ी क्षेत्रों की, तो पहाड़ी क्षेत्रों पर देर रात से ही बर्फबारी जारी है। धौलाधार की पहाड़ियों पर लगातार बारिश हो रही है। और बड़ी बात तो ये है कि ये पहाड़ जो पहाड़ी पर बर्फबारी हो रही है ये कहीं ना कहीं पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करती है। तो बारिश कितने फायदे अपने साथ लेकर आ रही है ये तो साफ जाहिर हो रहा है कि कितने फायदे जो है बारिश से होने वाले हैं और पर्यटक भी पर्यटक भी यहाँ पर बर्फ का दीदार करने के लिए पहुंच सकते हैं।
जी।
आरती।
जी अच्छा प्रदीप, अब आप बताइए कि कहा यह जा रहा है कि किसानों के लिए बरसात बहुत फायदेमंद है और पहले जो खुश्क ठंड पड़ रही थी अब वैसी ठंड नहीं होगी और पर्यटकों का आगमन भी होगा क्योंकि आने वाले दिनों में बर्फबारी भी होगी। क्या सही मायनों में अब ठंड का आगाज हो रहा है प्रदीप?
लहर का प्रकोप है उससे साफ जाहिर हो रहा है कि अब ठंड जो है वो बढ़ने वाली है।
जी
हालांकि शिमला की बात करें तो यहाँ पहले से ही ठंड थी, लेकिन अब वाले दिनों में महसूस की जा सकेगी। अभी भी मैं अगर बात करूं तो ठंडी हवाएं इस वक्त चल रही है और शीतलहर जो कहीं कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है।
जी
फिलहाल तस्वीरें अभी राजधानी इस वक्त यहाँ पर कैसा माहौल है, किस तरह की दिख रहा है शिमला, तो ये आप सामने देख सकते हैं कि जो शिमला की शिमला को पता चलता है, घने बादल छाए हुए हैं और इस वक्त ठंडी हवाएं, तेज हवाएं।
जी जी प्रदीप, बिल्कुल तस्वीरें हम दर्शकों को दिखा रहे हैं शिमला से। ये तीसरी तस्वीरें आप देख रहे हैं कि देखिए किस तरह से पहाड़ों पर बादल पूरी तरह से छाए हुए हैं। ठंड का अब सही मायनों में आगमन, ठंड तो कई दिन से पड़ रही थी लेकिन अब पड़ेगी कड़ाके की ठंड। और एक बार फिर से हम मनोज का रुख करते हैं। मनोज, आपने कहा कि किसानों के लिए ठंड बेहद फायदेमंद है, आने वाले दिनों में बर्फबारी होगी, पर्यटकों का आगमन भी बढ़ेगा, लेकिन बर्फबारी जब होती है कई तरह की परेशानियां अपने साथ लेकर आती है, उसके लिए क्या अभी से तैयारियां हैं?
बिल्कुल आरती, देखिए अगर हम कह सकते हैं तो सीज़न की यानी कि सर्दियों का मौसम आज की बरसात के साथ शुरू हुआ है। वैसे तो हल्की फुल्की ठंड पड़ रही थी, लेकिन अब जो है ये बारिश हुई है, बारिश के साथ सर्द हवाएं चल रही हैं और सर्द हवाओं के चलने के बाद साथ साथ जो है पहाड़ों पर बर्फबारी हो रही है। और ये पहाड़ों पर जो बर्फबारी हो रही है ये कहीं ना कहीं इससे ज़्यादा और ज़्यादा ठंड बढ़ने के आसार हो जाते हैं, क्योंकि जब पहाड़ों से सर्द हवाएं निकलती है तो काफ़ी ठंडी हवाएं होती है। और जहां दूसरी बात आपने कही है कि अगर बर्फबारी होती है तो प्रभाव कहाँ कहाँ पड़ता है, जैसे सड़कें जाम हो जाती हैं, पाइपें जाम हो जाती हैं। तो ऐसे में अभी अगर उस बर्फबारी का इंतजार करना होगा तो कम से कम भी पाँच से छः दिन लगातार ऐसी बारिश होनी चाहिए, तब जाकर के निचले क्षेत्रों में बर्फबारी होती है। हाँ, अगर हम बात कर लेते हैं पर्यटक स्थलों की, जैसे अगर मैक्लोडगंज की बात की जाए, धर्मकोट की बात की जाए, नड्डी की बात की जाए, तो यहाँ पर अक्सर जो है बर्फबारी जो है हो जाती है। लेकिन जिस तरह से बारिश हो रही है, अभी जो बर्फबारी है वो फिलहाल पहाड़ों पर हुई है और पहाड़ों से नीचे आने में अभी ज़्यादा तापमान जब गिर जाएगा, यानी कि माइनस में तापमान जब चला जाता है तो निचले क्षेत्रों में बर्फबारी हो जाती है। तो ऐसे में जब नड्डी, मैक्लोडगंज या अन्य धर्मकोट में बर्फबारी हो जाती है तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर पर्यटकों का जमावड़ा लग जाता है। ऐसे ही मनाली और कुल्लू का भी लोग रुख करते हैं क्योंकि यहाँ पर भी बर्फबारी होती है। लेकिन अभी फिलहाल जो अब सामना करने वाला है वो ठंड से सामना करने के लिए लोगों को सावधान रहना होगा, क्योंकि अब जो है कड़ाके की ठंड बढ़ जाए पड़ेगी और साथ ही साथ जो सर्द हवाएं हैं वो कहीं ना कहीं लोगों को हाड़ कपाने वाली ठंड भी ला सकती हैं। और आ, सही मायने में अगर देखा जाए तो इस बरसात जो बारिश हुई है, इस बारिश और बर्फबारी के साथ ही ठंड का आगाज हुआ है। आरती।
चलिए प्रदीप का रुख करते हैं। प्रदीप, अब देखिए जिस तरह से कहा यह जा रहा है कि ऊपरी इलाकों में कुछ जगहों पर हिमपात हुआ कि आने वाले दिनों में भारी हिमपात भी होगा, ऐसे में पर्यटकों के आगमन के आसार भी बन रखे हैं, उस लिहाज से प्रशासन कितना तैयार है कि बर्फबारी से समस्याएं खड़ी ना हो?
आ, बिल्कुल देखिए, अगर ऊंचाई वाले इलाकों में बात करें तो लाहौल स्पीति में बर्फबारी रिकॉर्ड की गई है और इसमें आज जो रोहतांग दर्रा है उसके नॉर्थ और साउथ पोर्टल में आ, हल्की बर्फबारी हुई है और अभी भी कुछ देर पहले तक साथ साथ शिमला के जो ऊंचाई वाले चांशल वैली की अगर बात करें तो वहां पर भी हल्की बर्फबारी रिकॉर्ड की गई है।
जी
और जिस तरह का मौसम इस वक्त है तो उसमें हम ये कह सकते हैं कि कुछ देर में नारकंडा जो उसके आसपास का क्षेत्र है वहां पर भी हल्की बर्फ की हवाएं गिर सकती हैं, इस तरह की भी संभावना है। हालांकि शिमला में हल्की बारिश हुई है, लेकिन इसके साथ साथ जो बाकी ऊंचाई वाले इलाके हैं वहां पर जब ऐसी बर्फबारी होती है तो उस तरफ लोगों को ना जाने की हिदायत दी जा
जी जी प्रदीप, चलिए
जा चुकी है कि आप ऐसे इलाकों में बिल्कुल ना जाए जहाँ बर्फबारी के दौरान खतरा रहता है, वहां पर गाड़ियां स्किड हो जाती हैं।
चलिए बहुत शुक्रिया प्रदीप, तमाम जानकारी आपने दर्शकों तक पहुंचाई है और बहुत शुक्रिया मनोज आपका भी। तो आपको बता दें कि देखिए मौसम ने करवट बदली है, आने वाले दिनों में और ज्यादा बर्फबारी के भी आसार बन रखे हैं।